Hello friends, kitchen queen channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं करेला का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भुजिया रेसिपी, जो कि एकदम कुरकुरी चिप्स की तरह रहेगी। लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, कहीं भी ले जा सकते हैं, लेकिन वो उसका पानी है जो कि हमें नहीं फेंकना है। शुगर पेशेंट घर में अगर हैं, अगर किसी को कील मुँह से निकलते हैं तो इस तरह से थोड़ा सा गुलकी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा नींबू गार के दीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है पीने में। इस तरह से पीजिएगा। और चलिए हम लोग बनाना शुरू करते हैं। इसको अच्छा से बनाने के बाद आप चम्मच से मिला दीजिए। कोई भी पी सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन हो गया है। करेला एकदम पित्त करेला है जो उसका पानी पित्त को अच्छा से बना के रखता है। चलिए हम लोग खाना शुरू करते हैं। करेला का चिप्स बहुत ही कुरकुरा बना है, आप लंबे समय तक स्टोर करके रखिएगा। कभी भी इसका पानी मत फेंकिएगा क्योंकि हमारे पित्त को ठीक करता है करेला और हल्दी हमारे खून को साफ़ करता है, कील मुहासों को ठीक करता है करेला का पानी। इसलिए पेट अगर ख़राब है तो उसमें पीना चाहिए। चलिए अब करेला बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेश करेला लिए, उसको अच्छा से हम कट कर देंगे। आगे पीछे का हिस्सा कट करके निकाल देंगे। बीज से चक्कू की सहायता से सारे बीज निकाल देंगे। इसे गोल गोल, हल्का सा पतला ना मोटा, मीडियम साइज इसे काटेंगे। इस तरह से चक्कू की सहायता से हम सारे बीज निकालें। बीज अगर खींचा है, जो वाल रहे, सारा बीज निकाल दीजिएगा क्योंकि हमें काफ़ी लंबे समय तक स्टोर करके रखना है। हम सिर्फ आपको दिखा रहे हैं। अब हम लोग कहीं भी जाते हैं तो हम लोग को करेला नहीं खाने के लिए मिलता है, तो स्टोर करके रखेंगे। उसमें ऊपर जाने के बाद बाहर जा कहीं भी जाएंगे तो मसाला ऊपर से छिटक के खाएंगे, जिसके कारण बहुत ही अच्छा लगेगा, स्वादिष्ट खाना लगेगा। और एक तो बहुत ही अच्छा स्वाद लगता है खाने में करेला को। शुगर पेशेंट को खाना चाहिए, शुगर को कंट्रोल में करके रखता है। और करेला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है, हेल्दी भी होता है, इसलिए हमेशा खाते रहना चाहिए करेला। कील मुहासे के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, गुणकारी है करेला में बहुत सारे प्रोटीन भरे हैं, इसलिए हमेशा करेला को खाना चाहिए। पानी उबालने से कड़वाहट बिल्कुल नहीं लेगा, इसमें बहुत ही स्वाद आता है। इस तरह से हमेशा बनाएं। इस तरह के से एक एक करके एक एक करके हम सारे दोनों करेला का बीज निकाल दिए हैं। गोल गोल करके चक्कू घुमा दीजिएगा तो सारा बीज निकल जाएगा। अच्छा से दिखा दे रहे हैं, देखिए सारे करेला के बीज निकल चुके हैं। अच्छा से गोल गोल कटिंग कर लेंगे। मीडियम काटिएगा, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, क्योंकि हमें इसको तलना है। तलने के बाद अपने आप पतला हो जाएगा और बहुत टेस्टी चिप्स बनेगा इसका। डिब्बा में पैक करके कहीं भी ले जा सकते हैं, महीनों दिन तक स्टोर कर सकते हैं आप इसे। अब बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ये गारंटी है। इस तरह से सारे करेला हम कट कर दिए हैं। पानी में अच्छा से धो दीजिएगा।
एक कटोरा लिए हैं, इसको पतीला भी कर सकते हैं आप। गर्म पानी में उबाल लेंगे। हाफ़ उबालिएगा क्योंकि हमें फिर इसे तलना है, इसलिए हल्दी और नमक इसमें डाल दीजिए, क्योंकि ये करेला का पानी हम लोग को पीना है। हमारे घर में शुगर पेशेंट है, इसलिए जब भी करेला इस तरह से बनाते हैं तो उन्हें पिला देते हैं और हम लोग भी पी पी लेते हैं, क्योंकि दाना फुंसी वगैरह नहीं निकलता है। फ़ायदेमंद है, गुणकारी है, एक तरह से आयुर्वेदिक का काम करता है करेला का पानी, क्योंकि इसमें हल्दी भी डाला हुआ है। खून को साफ़ करता है हल्दी और पीत को मज़बूत करता है करेला का पानी। अब लीवर भी ठीक करता है, इसलिए एकदम पीना चाहिए। कभी भी इसका पानी ना फेंकें, अगर इस तरह से उबाल के बनेगा कड़वा तो नहीं लगेगा, लेकिन इसका पानी बहुत फ़ायदेमंद होता है। अच्छा से पाँच छः मिनट जैसी होगा, हम लोग को करेला का पानी उबाल लेना है। उबाल के इसको छान लेंगे, क्योंकि हाफ़ ही उबालना है। हल्का सा ढक्कन को हटा दीजिएगा, नहीं तो इसका पानी उबल के ऊपर आ जाएगा। पाँच छः मिनट हो चुके हैं, अब गैस बंद कर देंगे। चलिए हम इसको छन्नी में छान लेंगे। फिर से इसे बिल्कुल धोना नहीं है, क्योंकि सारे फिर करेला ख़राब हो जाएँगे, क्योंकि नमक इसमें दे के उबालो जैसे ही हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो हम लोग तुरंत इसे तल देंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल दें, थोड़ा थोड़ा करके हम लोग तलेंगे, क्योंकि फिर तेल काला हो जाता है, इसलिए अच्छा से तेल गर्म करके एकदम धीमा आँच में इसे छाने। पाँच छः मिनट में छानने में लग जाएगा इसे। एकदम धीमा आँच में एकदम कुरकुरा करना है, चिप्स जैसा आवाज़ आने लगेगा तो समझिए आपका केला का चिप्स एकदम करेला का चिप्स एकदम रेडी हो गया है। आपको लगेगा नहीं कि आप करेला का चिप्स खा रहे हैं, इतना इसमें टेस्ट आता है इस तरह से बनाने से। बच्चे बड़े सभी खा लेंगे, इतना स्वादिष्ट होता है। धीरे धीरे तलते जाइएगा धीमा धीमा आँच पे। जैसे ही गोल्डन कलर आ जाएगा हम लोग इसे निकाल लेंगे, इसलिए पाँच छः मिनट इसे धीमा धीमा टाइम दीजिए। देखिए तल के एकदम थोड़ा सा हो गया है, क्योंकि सारा पानी इसका मर चुका है धीरे धीरे तलने की वजह से। एकदम कुरकुर रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसे निकाल देंगे और फिर से इसी तेल में फिर से दोबारा हम लोग छानेंगे।
करेले का चिप्स बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट में बताएँ। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके ही छानिएगा तो बहुत ही अच्छा से छना जाएगा और कुरकुर होने लगेगा। चलिए अब सारे चिप्स छना चुके हैं, अब इसमें मसाला देते हैं। नींबू पहले निचोड़ के गाड़ दीजिए आधा। कहीं भी जाइएगा तो नींबू सामान लेते जाइएगा। तो हम लोग को खाना इसलिए दिखा रहे हैं। धनिया पत्ती ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा इससे। अच्छा से सारे धनिया पत्ती डाल देंगे। और इसमें हम लोग चाट मसाला भर के एक चम्मच से ज़्यादा ही दे देंगे। और सारे इसमें गर्मे गर्मे ही मिलाइएगा या फिर ठंडा होने के बाद मिलाइएगा, क्योंकि नींबू डालने से एकदम आप इसमें सारा मसाला इसमें चिपक जाएगा। गोलकी पाउडर आधा चम्मच दिए दरदरा कूट के। बाकी कुछ भी नहीं डालना, काला नमक आधा चम्मच दे दीजिए और एकदम अच्छा से मिला दीजिए, क्योंकि इसमें नींबू गारा हुआ है। सारा मसाला एकदम चिपक गया, बहुत ही ज़्यादा स्वाद बना है। इस तरह से आप भी बनाएँ, पूरे परिवार के साथ खाएँ, इंजॉय करें। एकदम कुरकुरा है। हम चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। मैं तो चावल के साथ खाने जा रही हूँ। इसी तरह से करेला का पानी को वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे। इसमें कुटा हुआ दे देंगे गोलकी पाउडर, काला नमक, नींबू निचोड़ देंगे आधा तो पीने में बहुत स्वाद लगता है। धनिया पत्ती भी डाल दीजिए। आपको लगेगा नहीं कि करेला का जूस पी रहे हैं, इतना इसमें स्वाद है। नींबू निचोड़ के हम डाल देंगे आधा एकदम। अच्छा से आप मिला दीजिए चम्मच की सहायता से। ऐसे सभी कोई मिल के पी सकते हैं थोड़ा थोड़ा। अब चलिए हम लोग करेला का चिप्स खाते हैं चावल के साथ। इतना स्वादिष्ट बना है कि आपको दिखाना पड़ा तो सब लोग ऐसे ही हम मेरे यहाँ खाने लगे उठा उठा के हाथ से कि बहुत ही टेस्टी बना, बहुत टेस्टी बना है। इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइए, पूरे परिवार के साथ आप भी इंजॉय कीजिए।